Hey welcome back. Actually में क्या है, हर बच्चे का कॉन्सेप्ट होता है सर Present perfect tense को बेसिक से पढ़ना है। बेसिक से कैसे पढ़े, बिल्कुल जीरो लेवल से, एडवांस नहीं पढ़ना ना ही पढ़ाना। एडवांस की बात मैं कर ही नहीं रहा, ओनली बेसिक ही कर रहा हूं। बेसिक का कॉन्सेप्ट चाहिए ना सर, पहचान क्या है, रूल क्या है, स्ट्रक्चर क्या है, हेल्पिंग वर्ब क्या है, मेन वर्ब क्या है, आज सारा कॉन्सेप्ट दे दूंगा। किसका, Present perfect tense को पढ़ना है ना, ओनली बेसिक से एक एक कॉन्सेप्ट को लिख लेना, पढ़ाऊंगा नहीं कॉन्सेप्ट दूंगा। शर्त एक रहता, सिर्फ कॉपी पेन लेकर बैठो भाई। वो क्यों, मेरा क्लास बिना कॉपी पेन के संभव ही नहीं, पढ़ाता नहीं कॉन्सेप्ट देता हूं। अच्छा मैंने क्या कहा, आपका कॉन्सेप्ट क्या है, present perfect tense. Present perfect tense को ओनली बेसिक से पढ़ना है। क्या कहा बाबू, बेसिक से, एडवांस नहीं, एक्शन के माध्यम से नहीं पढ़ाना, ओनली बेसिक है। बेसिक में आपको सब चीज पता होना चाहिए, इसमें होता क्या क्या है। एडवांस कहने का मतलब एक्शन के माध्यम से मैंने Present perfect tense को पढ़ाया हुआ है, दूसरा वीडियो डाला हुआ है, देख लेना। सबसे पहले बेसिक पर आ जाओ। क्या कहा बाबू, बेसिक पर मैंने क्या कहा सर, इसकी आइडेंटिटी क्या है, पहचाने कैसे, हर किसी चीज की पहचान होती है दुनिया में, हर किसी चीज की, तो इसका भी कुछ ना कुछ पहचान होगा। आइए यहां पर मैंने क्या कहा, आइडेंटिटी क्या है सर, आइडेंटिटी मतलब सर इसकी पहचान क्या है, आइडेंटिटी, आइडेंटिटी को बोलते पहचान। क्या बोलते हैं, पहचान। सर इस टेंस को पहचाने कैसे, पहचान क्या है, यहां ध्यान दो, लिख लेना भाई एक एक चीज, पढ़ा नहीं रहा, कॉन्सेप्ट है। मैंने क्या कहा, पहचान क्या है सर, पहचान देखो सर, जिन वाक्यों के अंत में चुका है या फिर चुकी है या फिर चुके हैं आता है, वो हमारा Present perfect tense होता, बच्चों वाला कॉन्सेप्ट है। अच्छा जी, दूसरी पहचान क्या है सर, मैंने क्या कहा, जिन वाक्यों के अंत में आ है या फिर ई है या फिर ए है आता है, वो हमारा Present perfect tense होता है। यही होता है बच्चों वाला कॉन्सेप्ट सर, पहचान के माध्यम से पढ़ना है ना, यही आइडेंटिटी है Present perfect tense का। एडवांस नहीं पढ़ा रहा, ओनली बेसिक है। सर स्ट्रक्चर क्या, रूल क्या, मैंने क्या कहा, अब यहां पर ध्यान दीजिए, इसका रूल क्या है सर, क्या कहा बाबू, रूल, रूल को क्या कहते हैं, स्ट्रक्चर। क्या कहते हैं, स्ट्रक्चर। ये चीज पता होना चाहिए, चाहे स्ट्रक्चर बोलो चाहे रूल बोलो, बात एक ही है, कॉन्सेप्ट वही है। अच्छा जी सर रूल क्या है, सबसे पहले चाहिए आपको सब्जेक्ट, उसके बाद चाहिए आपको हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद चाहिए आपको वर्ब का थर्ड फॉर्म, उसके बाद चाहिए आपको other word. Sir other word जो है ना, अदर वर्ड, अदर वर्ड आपका ये ऑब्जेक्ट भी हो सकता है या फिर कॉम्प्लीमेंट भी हो सकता है। समझ में आ रहा बात, ऑब्जेक्ट भी हो सकता है या फिर कॉम्प्लीमेंट भी हो सकता है। हेल्पिंग वर्ब क्या है सर, हेल्पिंग वर्ब लगेगा आपका हैज और हैव। क्या लगेगा बाबूजी, हेल्पिंग वर्ब लगेगा हैज और हैव। सर इतना तो पता लग गया हैज और हैव लगेगा, लेकिन हैज कब लगेगा, हैव कब लगेगा, बहुत तगड़ा कॉन्सेप्ट है। अच्छा जी, हैज और हैव आपको पता होना चाहिए, जो आपका हैज है वो आपका सिंगुलर है। क्या है? सिंगुलर है। इसका मतलब यदि आपका सब्जेक्ट ही है, सी है, या फिर इट है, या फिर एनी वन नेम है, तो आपका क्या आएगा? आपका हैज यूज होगा इनके बाद। इनके बाद हैज चाहिए, लिख लेना भाई, पढ़ा नहीं रहा, कॉन्सेप्ट है। इनके बाद क्या चाहिए? हैज चाहिए। उसके बाद मैंने क्या कहा, यदि आपका हैव, यहां पर मैंने क्या कहा, हैव, हैव क्या है आपका? plural है। क्या है? plural है। उसके बाद तो आपका आई के साथ, यू के साथ, वी के साथ, या फिर दे के साथ, वी के साथ या फिर दे के साथ, या फिर any two name. Any two name का मतलब है Ram and Sonia, Ram and Sonia. इनके बाद क्या आता है आपका? प्लस आपका हैव आता है। सर हैव क्यों, हैज क्यों? क्योंकि हैज आपका सिंगुलर है तो सिंगुलर ही सब्जेक्ट चाहिए ना, सब्जेक्ट चाहिए सिंगुलर। क्यों सर? सिंगुलर के साथ सिंगुलर होता है। सिद्धांत याद है? सिद्धांत मैंने बताया था, यदि सब्जेक्ट सिंगुलर है तो वर्ब भी सिंगुलर, यदि सब्जेक्ट plural है तो वर्ब भी plural. ये चीज आपको पता होनी चाहिए। इंग्लिश का बहुत तगड़ा कॉन्सेप्ट है, समझ में आया बात? अब यहां ध्यान दो, मैंने क्या कहा, उसके बाद है यहां पर आइए, यहां पर हैव क्या है? plural है। अच्छा यहां पर सब्जेक्ट भी तो plural है ना, तो plural सब्जेक्ट तो plural वर्ब, सिंगुलर सब्जेक्ट तो सिंगुलर वर्ब, कॉन्सेप्ट आ रहा दिमाग में। अच्छा Present perfect tense, आइडेंटिटी पहचान क्या सर? चुका है, चुकी, चुके हैं, आ है, ई है, ए है। अच्छा जी, स्ट्रक्चर क्या है? सब्जेक्ट, हेल्पिंग और वर्ब का third form plus other word. उसके बाद अदर वर्ड में ऑब्जेक्ट भी हो सकता, कॉम्प्लीमेंट भी हो सकता। कैसे सर? ऑब्जेक्ट जैसे कि राम आम खा चुका है, आम ऑब्जेक्ट है, राम दिल्ली जा चुका है, दिल्ली कॉम्प्लीमेंट है। समझ में आ रहा बात? अच्छा जी, उसके बाद मैंने क्या कहा, यहां पर हैज और हैव क्या है, इसकी हेल्पिंग वर्ब है। क्या है? हेल्पिंग वर्ब। अच्छा जी, हैज है आपका सिंगुलर और सिंगुलर के साथ ही आएगा। अच्छा हैव है आपका plural, तो plural सब्जेक्ट के साथ ही आएगा। समझ में आया बात? यही कॉन्सेप्ट है, यही जड़ है। एक एक चीज को लिख लेना भाई, पढ़ाने का स्क्रीनशॉट ले लो भाई। ले लिया, ले लिया, जल्दी लो, ले लिया, ठीक है। अच्छा जी, मैंने क्या कहा, अब इसको मिटाता हूं, अब इसका सेंटेंस करना है। अब इसका क्या करना है भाई, सेंटेंस। एक्चुअली मैं सेंटेंस के माध्यम से पढ़ने का प्रयास कर, करेंगे। एक्चुअली में इसका कॉन्सेप्ट क्या है, यहां ध्यान दो, फास्ट पढ़ना, फास्ट स्लो का कोई काम नहीं। अच्छा जी, मैंने क्या कहा, यहां पर आइए, सबसे पहले आपका क्या था, सब्जेक्ट था, प्लस हेल्पिंग वर्ब था, प्लस क्या था आपका वर्ब का थर्ड फॉर्म, क्या था वर्ब का थर्ड फॉर्म था, प्लस था अदर वर्ड। हेल्पिंग वर्ब आपका क्या था, हेल्पिंग वर्ब था हैज, क्या था भाई आपका हैज था और आपका हैव था। अच्छा जी, आपको पता है हैज है सिंगुलर और हैव है plural, अभी बताया था। अच्छा जी, उसके बाद मैंने क्या कहा, सेंटेंस लिया मैंने, वह खाना बना चुकी है, वह खाना बना चुकी है, या फिर उसने खाना बना लिया है, वह खाना बना चुकी है, उसने खाना बना लिया है। चुका है का सेंस पढ़ा था ना, और आ है जिन वाक्यों के अंदर चुका है, चुकी है, आ है, ई है, आता है, वही तो होता ना टेंस। कौन सा Present perfect tense पढ़ा नहीं रहा, कॉन्सेप्ट है। अच्छा जी, उसके बाद मैंने क्या कहा, वह खाना बना चुकी है और उसने खाना बना लिया है, कॉन्सेप्ट वही है। सर सेंटेंस तो एक ही बनेगा, सेंटेंस क्या बना, हैज मेड फूड। सर कैसे, हैज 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 क्यों किया, क्योंकि सर सी सिंगुलर है, सी सिंगुलर है तो हैज भी सिंगुलर, सिंगुलर के साथ सिंगुलर, मेड क्या वर्ब का थर्ड फॉर्म, ये क्या आपका ऑब्जेक्ट हो गया। अच्छा जी, हेल्पिंग वर्ब आ गया, सॉरी सब्जेक्ट आ गया, हेल्पिंग वर्ब आ गया, वर्ब का थर्ड फॉर्म आ गया और आपका अदर वर्ड आ गया। समझ में आया बात? जैसा रूल कहता है वैसा सेंटेंस में करते चले जाओ, बन जाएगा ऑटोमेटिकली। अच्छा जी, वह खाना बना चुकी है, उसने खाना बना लिया है, बात एक ही है, चाहे चुका चुकी हो या फिर आ है ये हो, लगेगा आपका Present perfect tense ही। समझ में आया बात? ये कॉन्सेप्ट है, ये जड़ है। अच्छा जी, उसके बाद मैंने क्या कहा, उसके बाद मैंने क्या कहा, जैसे कि आप मैच खेल चुके हो, आप मैच खेल चुके हो, तो मैंने कह दिया you have played match, you have played match, आप मैच खेल चुके हो, आप, यू क्या है plural है, तो हैव क्या plural, plural के साथ plural, ये क्या है वर्ब का थर्ड फॉर्म है, ये क्या है आपका ऑब्जेक्ट है। अच्छा जी, मैंने क्या कहा, मैं दिल्ली जा चुका हूं, मैं दिल्ली गया हूं। समझ में आ रहा बात? यहां पर क्या you have played match, आप मैच खेल चुके हो, आपने मैच खेल लिया है, कॉन्सेप्ट वही है। अच्छा, मैं दिल्ली जा चुका हूं, मैंने क्या कहा, I have gone to Delhi, I have gone to Delhi, मैं दिल्ली जा चुका हूं, मैं दिल्ली गया हूं। समझ में आ रहा बात? तो ये है आपका Present perfect tense का सिंपल सेंटेंस। ये क्या है, सिंपल है बाबू, नेगेटिव नहीं है, सिंपल पढ़ाया है। अब पढ़ूंगा नेगेटिव, क्या कहा, अब पढ़ाऊंगा क्या, नेगेटिव। यहां ध्यान दो, एक एक कॉन्सेप्ट को लिख लो भाई। अच्छा जी, मैंने क्या कहा, नेगेटिव सेंटेंस कैसे होगा सर, क्या कहा जी, नेगेटिव। नेगेटिव सेंटेंस को पढ़ने का प्रयास करते, मुझे देखो मत भाई, कॉपी पेन निकाल लो, पढ़ा नहीं रहा, कॉन्सेप्ट है। मैंने क्या कहा, नेगेटिव सेंटेंस सबसे पहले होगा आपका सब्जेक्ट होगा, उसके बाद होगा हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद होगा आपका नोट, उसके बाद क्या होगा बाबू, वर्ब का थर्ड फॉर्म, क्या होगा, वर्ब का थर्ड फॉर्म होगा, उसके बाद होगा अदर वर्ड। हेल्पिंग वर्ब आपको पता ही है क्या है, हैज और हैव, क्या है, हैज और हैव है। यहां ध्यान दो, मैंने क्या कहा, जैसे कि मैंने कह दिया यहां पर he has not, he has not eaten, he has not eaten food. अच्छा जी, उसने खाना नहीं खाया है या फिर वह खाना नहीं खा चुका है, उसने खाना नहीं खाया या फिर वह खाना नहीं खा चुका है, ये वो सेंस है। अच्छा जी, उसके बाद मैंने क्या कहा, we We have not, we have not washed clothes, we have not washed clothes. अच्छा जी, हम कपड़े नहीं धो चुके हैं, हमने कपड़े नहीं धोए हैं। समझ में आ रहा बात? नेगेटिव सेंटेंस है, नकारात्मक वाक्य है, नेगेटिव सेंटेंस। समझ में आ रहा बात? क्या नेगेटिव स्टेटमेंट बना रहा है ना, तो क्या हुआ? नेगेटिव सेंटेंस। अच्छा जी, he has not eaten food, वह खाना नहीं खा चुका है या फिर उसने खाना नहीं खाया है। उसके बाद मैंने क्या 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 कहा? We have not washed clothes, हमने कपड़े नहीं धोए हैं या फिर हम कपड़े नहीं धो चुके हैं। समझ में आ रहा ना बात? ये नेगेटिव सेंटेंस है। अच्छा जी, इंट्रोगेटिव आ जाओ सर। इंट्रोगेटिव का कॉन्सेप्ट क्या सर? इंट्रोगेटिव में क्या होगा आपको पता है, इंट्रोगेटिव सेंटेंस में क्वेश्चन को आस्क किया जाता है। जहां पर क्वेश्चन को आस्क किया जाता है वहीं पर हेल्पिंग वर्ब को आगे लगाया जाता है। कहां पर? सेंटेंस के सबके सबसे शुरू में, सेंटेंस के सबसे शुरू में क्या मिलेगा? हेल्पिंग वर्ब मिलेगा, उसके बाद मिलेगा सब्जेक्ट, तब बनता है आपका इंटरोगेटिव सेंटेंस। समझ में आ रहा बात? और उसके पीछे क्या आता है? The mark of interrogation. मैंने क्या कहा, आपका जो इंटरोगेटिव सेंटेंस है, क्या कहा बाबू, जो आपका इंटरोगेटिव सेंटेंस है सर उसका रूल क्या है? सबसे पहले हेल्पिंग वर्ब आएगा, उसके बाद आएगा सब्जेक्ट, उसके बाद आएगा वर्ब का थर्ड फॉर्म, उसके बाद आएगा अदर वर्ड, उसके बाद क्या आएगा आपका question mark, the mark of interrogation, अभी बताया था। अच्छा जी, हेल्पिंग वर्ब क्या आपको पता है? हेल्पिंग वर्ब आपका हैज और हैव, क्या है? हैज और हैव है। हैज और have depend on the subject, जैसा सब्जेक्ट होगा वैसा ही हेल्पिंग वर्ब होगा। यदि सब्जेक्ट सिंगुलर है तो हैज होगा, यदि सब्जेक्ट plural है तो हैव होगा। समझ में आ रहा बात? यहां ध्यान दो, मैंने क्या कहा, सब्जेक्ट सिंगुलर तो हैज, सब्जेक्ट plural है तो हैव। कैसे सर? जैसे कि मैंने क्या कहा, क्या मैं मैच खेल चुका हूं, क्या मैं मैच खेल चुका हूं, तो मैंने क्या कहा, यहां पर कह दिया मैंने have, have I played match, have I played match. यहां पर मैंने क्या कहा, have I played match, क्या मैं मैच खेल चुका हूं, तो मैंने आई क्या है, plural है, तो तभी मैंने हैव लगाया क्योंकि plural के साथ plural. उसके बाद मैंने क्या कहा, has Ram gone to school, has Ram gone to school. अच्छा जी, क्या राम स्कूल जा चुका है, क्या राम स्कूल गया है? Have I played match, क्या मैं मैच खेल चुका हूं, क्या मैंने मैच खेला है। अच्छा जी, has Ram gone to school, क्या राम स्कूल जा चुका है, क्या राम स्कूल गया है। समझ में आ रहा बात? तो यहां पर राम क्या है आपका सिंगुलर है, तो हैज क्या हुआ, सिंगुलर हुआ, तो सिंगुलर के साथ सिंगुलर हुआ। समझ में आ रहा बात? यह है इंटरोगेटिव, इंटरोगेटिव प्लस नेगेटिव नहीं, ओनली इंटरोगेटिव। अब इसके बाद होगा इंटरोगेटिव प्लस नेगेटिव। समझ में आ रहा बात? जिसमें आपका हेल्पिंग वर्ब आगे भी लगेगा और नोट भी लगेगा। इसमें आपका नोट नहीं है ना, कहीं भी नहीं है नोट, क्योंकि इंटरोगेटिव है। अब लगेगा इंटरोगेटिव प्लस नेगेटिव, जिसमें हैज have भी होगा आगे और प्लस के पीछे नोट भी लगेगा। कैसे सर? यहां ध्यान दो, लास्ट कॉन्सेप्ट है भाई, मुझे देखना नहीं है, कॉपी पे निकाल लो। अच्छा जी, मैंने क्या कहा यहां पर, मैंने क्या कहा, इंटरोगेटिव प्लस नेगेटिव। कैसे होगा सर, यहां ध्यान दो। सबसे पहले होगा हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद होगा सब्जेक्ट, उसके बाद होगा आपका नॉट, उसके बाद होगा वर्ब का थर्ड फॉर्म, फिर होगा अदर वर्ड, फिर होगा द मार्क ऑफ इंटरोगेशन। अच्छा जी, हेल्पिंग वर्ब क्या है आपको पता है, हैज और हैव। यदि आपका सब्जेक्ट सिंगुलर है तो हैज लगेगा, सब्जेक्ट plural है तो हैव लगेगा। यहां ध्यान दो कैसे सर, मैंने क्या कह दिया, have we, have we not made food, have we not made food. अच्छा जी, क्या हम खाना नहीं बना चुके हैं, क्या हम खाना नहीं बना चुके हैं, क्या हमने खाना नहीं बनाया है, समझ में आ रहा बात। उसके बाद मैंने क्या क्या कहा यहां पर, has, has she not, has she not bought clothes, bought clothes, समझ में आ रहा बात, बॉट क्लॉथ्स। यहां ध्यान दो, has she not bought clothes, क्या वह कपड़े नहीं खरीद चुकी है, क्या उसने कपड़े नहीं खरीदे हैं। तो ये चीज आपको पता होना चाहिए। यहां ध्यान दो, हेल्पिंग वर्ब ले लिया, सब्जेक्ट ले लिया, नॉट ले लिया, वर्ब का थर्ड फॉर्म ले लिया और अदर वर्ड ले लिया। यहां ध्यान दो, इसमें भी हेल्पिंग वर्ब ले लिया, सब्जेक्ट ले लिया, नोट ले लिया, वर्ब का थर्ड फॉर्म ले लिया और अदर वर्ड ले लिया। समझ में आ रहा बात? जैसा रूल कहता है वैसा ही सेंटेंस में रखते चले जाओ, सेंटेंस अपना बन जाएगा। लेकिन शर्त एक है, आपको फॉर्मेशन पता होना चाहिए। सिंपल सेंटेंस क्या, नेगेटिव क्या, इंट्रोगेटिव क्या, इंट्रोगेटिव प्लस नेगेटिव क्या। समझ में आया बात? Okay, thank you, take care.